तो गाइस डंकी के मेकर्स ने डे वन के ऑफिशियल कलेक्शन रिपोर्ट का पोस्टर जारी कर दिया है, बोले तो इसकी ओपनिंग का, जो कि काफी चौंकाने वाला है। आज की वीडियो हम बात करेंगे कि ऐसा कितना अमाउंट पोस्टर में जारी किया गया है। साथ ही हम बात करेंगे डे टू के फाइनल प्रेडिक्शन की, यह कितना कर सकती है ऑल इंडिया नेट में, ग्रॉस में और वर्ल्ड वाइड में। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी गुजारिश है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए भाई, और वीडियो पसंद आने पर लाइक शेयर भी कर दीजिए। तो पोस्टर पहले आप देख लीजिए भाई, मेकर्स ने दिया है 58 करोड़ का पोस्टर, यानी कि डंकी मूवी ने लिया है 58 करोड़ का ओपनिंग। भाई लोग कहां तो हम लोग सोच रहे थे 100 करोड़ का, भाई पर्सनली बताऊं तो मैं भी कम से कम 80 करोड़ इसका मान रहा था, लेकिन ये तो 58 करोड़ ही है, जिसमें ऑल इंडिया नेट कलेक्शन 29 करोड़ के लगभग रहा। भाई ट्रेड वालों ने भी 28 करोड़ दिया था, जिसका ग्रॉस हुआ 32.80 करोड़। ओवरसीज में जो कलेक्शन दिया है इन्होंने ओपनिंग, वो दिया 23 करोड़ 20 लाख रुपीस का। ठीक है, विद क्लास है, नो एक्शन मूवी है, क्लासिक मूवी है, इसके लिए इतना कलेक्शन भी ठीक कहा जा सकता है। कल वीकडेज था, इस हिसाब से भी ये कलेक्शन कम ही रहेगा। आज वीकेंड है तो आज देखेंगे कि क्या होता है डे टू में इसका कलेक्शन। तो देखिए अब तो salaar भी रिलीज हो चुकी है, इसके साथ एक्वामैन हिंदी भी रिलीज हो चुकी है, salaar के रिव्यूज भी लोगों ने देख लिए हैं, तो इन सब का अंतर आएगा। मिले जुले salaar के रिव्यूज आए हैं, कुछ लोगों को अच्छी लगी, कुछ लोगों को नहीं भी लगी। आपको salaar कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और इसके साथ साथ डे टू में डंकी के काफी सारे शो गिरे भी है, थोड़े बहुत नहीं गिरे, हजारों में शो गिरे हुए हैं। तो इन सब कंडीशंस के मद्देनजर इसका डे टू कितना हो सकता है, इस पर बात करने से पहले जरा हम डे टू की ऑक्यूपेंसी पर एक नजर डाल लेते हैं। तो भाई मॉर्निंग में इसकी जो ऑक्यूपेंसी थी वो थी 16.5%, आफ्टरनून में एक काफी बढ़ गई थी, 25% हो चुकी थी, और इवनिंग में और ज्यादा बढ़ गई थी 35%। तो भाई अब आप समझ रहे हैं, अभी वीकेंड है, कल सैटरडे है, तो नाइट में ऑक्यूपेंसी बहुत ज़्यादा बढ़ेगी, तो इसका कलेक्शन भी बढ़ेगा। अगर हम इसकी शहर वाइज ऑक्यूपेंसी देखें तो मुंबई में 50% है, लगभग 700 के साथ। अब देखिए इस तरह की ऑक्यूपेंसी जिस तरह की हम देख रहे हैं, आप ये मान लीजिए कि डंकी जो है वो खरगोश नहीं है। मैं पहले भी आपको बता चुका हूं, ये कछुआ है, कछुआ चाल से ही चलेगी, एकदम से धमाका करती हुई ये ओपनिंग नहीं लेगी, धमाका करती हुई कमाई नहीं करेगी। इसको आप एकदम से 100 करोड़ 500 करोड़ जैसा मैजिक वर्ड इसके साथ इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। यह फिर भी अपना एक अच्छा कलेक्शन करेगी और अपने बजट के हिसाब से यह सुपरहिट का वर्डिक्ट भी लेगी, देख लेना आप। अगर बात करें हम इसके दिल्ली एनसीआर की ऑक्यूपेंसी की तो 40% है, लगभग 988 शो है इसके। पुणे में 29% की ऑक्यूपेंसी है, लगभग 300 शो है। बंगलुरु में 31% की ऑक्यूपेंसी है, फोर हंड्रेड सेवनटीन इसके शो हैं। अहमदाबाद में 18 परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, 453 इसके शो हैं। हैदराबाद में 30 परसेंट ऑक्यूपेंसी है, 303 शो है। कोलकाता में 47 परसेंट ऑक्यूपेंसी है, 297 शो है। ऐसे ही चेन्नई में भी 48 परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, 135 शो इसको मिले हैं। तो इस तरह की ऑक्यूपेंसी को देखते हुए अगर हम बात करें कि आज का क्या होगा, बोले तो इसके डे टू के कलेक्शन का इसका फाइनल हम प्रेडिक्शन कितना दे सकते हैं। तो देखिए काफ़ी बड़ा सवाल है कि कहीं इसका कलेक्शन गिरेगा या बढ़ेगा। भाई एक्वामैन अब पूरी तरह से रिलीज हो चुकी है, salaar भी रिलीज हो चुकी है, शो भी कम हो चुकी है, काफ़ी सारी चीज़ें इसके साथ हो चुकी हैं। तो इस हिसाब से इसका आज का जो कलेक्शन है नेट में 20 से 21 करोड़ तो होना चाहिए। कल 29 करोड़ हुआ था, तो इसका ऑल इंडिया नेट कलेक्शन 20 से 21 करोड़ का होना चाहिए। यानी कुल मिलाकर के दो दिन का नेट कलेक्शन इसका इंडिया से 50 करोड़ रुपए हो जाएगा। वाह भाई वाह, क्या बात है। आप समझ रहे हैं ना, कहाँ तो सोच रहे थे कि एक दिन में ही ये 50 करोड़ नेट कलेक्शन कर जाएगी, लेकिन अब दो दिन में भी ये फिर भी ठीक ही है। तो 20-21 करोड़ का अगर हम ग्रॉस बनाए तो ये लगभग 25 करोड़ बनता है डे टू का। ओवरसीज का अब जैसा कि कल 23 करोड़ का पोस्टर जारी किया गया है, तो अगर आज का हम इस हिसाब से अगर लें डे टू का ओवरसीज का कलेक्शन, आराम से 20 करोड़ तो ओवरसीज से कर लेगी। भले ही एक्वामैन हो, salaar भी हो, कुछ भी हो, ये लगभग 20 करोड़ तो ओवरसीज से कर ही लेगी भाई। फिर भी shahrukh_khan एक ग्लोबल स्टार ही हैं और ग्लोबल सुपरस्टार ही रहेंगे। कैसा भी क्लैश हो, वो अपनी मूवी को एक सुपरहिट वर्डिक्ट तो दिला कर ही रहेंगे। इतने खराब दिन shahrukh_khan के नहीं हैं। कुल मिलाकर के अगर हम ओवरसीज के 23%, देखिए जवान और पठान एक्शन मूवी थी, मास मूवीज थी, उनसे कंपैरिजन आप डंकी का नहीं कर सकते हैं। तो इस तरह डंकी के डे टू का जो फाइनल प्रोडक्शन हुआ, जैसे इंडिया ग्रॉस हमने 25 करोड़ लिया है और ओवरसीज का कलेक्शन 20 करोड़ लिया है, कुल मिलाकर के 45 करोड़, बोले तो 45 करोड़ का डे टू में कलेक्शन करेगी। और अगर इसका हम 58 करोड़ कल के दिन का जोड़ दें तो लगभग 100 करोड़। जी हाँ गाइस, दो दिन में डंकी का 100 करोड़ कंप्लीट हो जाएगा। भाई कहाँ तो हम एक दिन में डंकी के 100 करोड़ की ओपनिंग की उम्मीद लगाए बैठे थे, लेकिन कोई बात नहीं, दो दिन में डंकी का 100 करोड़ ये भी एक बड़ी सफलता है। इसके बजट को देख करके और इसके अन्य एक्शन मूवी से क्लैश को देख करके, भाई ये क्लासिक मूवी है, धीरे धीरे चाल से चलेगी और एक अच्छा अमाउंट ये कलेक्शन कर लेगी। तो कुल मिलाकर के आज का जो फाइनल वर्डिक्ट है, तो कुल मिलाकर के ये था डंकी के डे टू का फाइनल प्रिडिक्शन। आपका इस बारे में क्या ख्याल है कमेंट करके जरूर बताएं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।